नमस्कार, आप सभी का यूट्यूब Gyan Sajha में बहुत बहुत स्वागत है। आप सभी जो पश्चिम बंगाल के निवास, पश्चिम बंगाल में रहने वाले छात्र हैं या जो आपके परिवार के लोग जो भी माता पिता या आप जिन्हें पढ़ाई करते करते फाइनेंशियल कुछ भी प्रॉब्लम हो जाता है तो उनके लिए एक सुनहरा अवसर है कि पश्चिम बंगाल सरकार के द्वारा credit card scheme, student credit card scheme लाई गई है। इस स्कीम के ज़रिए आप क्या फ़ायदा ले सकते हैं, मैं आपको इसमें विस्तार से बतलाऊँगा। इसकी एलिजिबिलिटी क्या है और इसको आप कैसे शुरू कर सकते हैं, ये मैं आपको इस वीडियो में बतलाता हूँ। देखिए, आप सभी जो पश्चिम बंगाल में निवास कर रहे हैं और अपना पढ़ाई हायर एजुकेशन के लिए पैसा की ज़रूरत पड़ रही है, तो उसके लिए आप इस स्कीम के ज़रिए कम से कम आप चार लाख से कम से कम आप दो लाख, पाँच लाख जितना भी लेना चाहते हैं ले सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा आप दस लाख रुपए तक ले सकते हैं। तो इसमें है क्या बेनिफिट्स? ये जो आपको लोन जो मिलेगा दस लाख का, तो इस पर कोई ज़्यादा ब्याज नहीं है आपका। सिंपल इंटरेस्ट के साथ चार परसेंट का आपको ब्याज देना पड़ेगा। चार परसेंट ब्याज तो देना पड़ेगा आपको दस लाख पर। अगर आप दस लाख से मतलब कि चार लाख के नीचे तक लेते हैं, तब आपको इसमें इंटरेस्ट जो बनता है चार परसेंट करके ही बनेगा, लेकिन उसका मार्जिन जो है आपको नील रहेगा। कहने का तात्पर्य यह है कि अगर आप लोन लेते हैं ना, तो आपको लोन लेते समय बैंक का एक चार्जेस होता है, उस चार्जेस के अनुसार आपको पाँच परसेंट का चुकाना पड़ेगा और अगर उससे चार लाख से कम लेते हैं तो आपको उस पाँच परसेंट को देना नहीं पड़ेगा, आपको मार्जिनल जो है वो नहीं लगेगा। यहाँ पर जो दिया गया है, मैं आपको वही बात कर, मार्जिन जो मनी है जो अप टू फोर लैक्स है नील आपको रहेगा और अबव चार लाख के ऊपर आपको पाँच परसेंट का उस पर ये काटा जाएगा, चार्जेस काटा जाएगा। और इसकी जो एलिजिबिलिटी बोल देता हूँ, एलिजिबिलिटी क्या है। एलिजिबिलिटी में जो आप देख पा रहे हैं सामने, एलिजिबिलिटी में आपको दस साल तक का निवास करना पड़ेगा और भारत का नागरिक होना चाहिए पश्चिम बंगाल में। पश्चिम बंगाल में आपको रहना है दस साल तक और भारत का निवासी होना है, या आप अगर दूसरी जगह रह रहे हैं, आपके माता पिता रहते हैं तो भी ठीक है। सेल्फ डिक्लेरेशन आपको फॉर्म एक रहता है, उसको देना पड़ेगा। ये जो फाइव नंबर पॉइंट्स है, इसमें जो फाइव का एम है उसमें दिया गया है। और दूसरी नंबर एलिजिबिलिटी में आपको रखा गया है कि आप इस कोर्स को हायर एजुकेशन के लिए कर सकते हैं, स्कूल्स, मदरसा, कॉलेज, यूनिवर्सिटीज़ के लिए कर सकते हैं। और यहाँ प्रकार के नाना प्रकार के जो प्रोफेशनल कोर्सेज हैं वो भी सब दिया गया है। I I T, I M, I I M, I I S C, ये तमाम प्रकार के जो कोर्स है आप देख पा रहे हैं, ये कर सकते हैं। साथ ही साथ आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए जो गवर्नमेंट जॉब्स के लिए तैयारी करते हैं, उसकी कोचिंग्स के लिए आपको पैसे के लिए जो रुक जाते हैं वो भी इससे आप पूरा कर सकते हैं। और आप engineering, medical, law, I S, I P S, W B C S, S S C etcetera आपको पूरा करने का मौका मिलेगा इस लोन के ज़रिए से। आप इस लोन को लेते समय ये सब आपका पास एलिजिबिलिटी बनता है तो आप आपको लेना निश्चिंत बन जाता है। इसमें किसी प्रकार का कोई गारंटी की ज़रूरत नहीं है, आपको कोई घर की गिरवी रखना या आपको कोई गहनों का गिरवी रखना, किसी प्रकार की कोई संपत्ति को गिरवी रखने की ज़रूरत नहीं है। इसकी गारंटर जो है आपका पश्चिम बंगाल सरकार लेती है और आप निश्चिंत होकर इसका पढ़ाई करिए, जो भी अपना फ्यूचर के लिए आप कर रहे हैं। और इसमें एलिजिबिलिटी में और मुख्य चीज़ है, चालीस वर्ष से ज़्यादा जो है वो नहीं कर सकते हैं। और आपको आधार कार्ड रहना चाहिए और साथ साथ अगर आधार कार्ड नहीं है तो आपका रजिस्ट्रेशन टेंथ के जो है उनसे आपको रहने से चल जाएगा। फिर उसके बाद आपको पहले लोन तो ये सब का क्राइटेरिया रख रहा है, साथ ही साथ आपका देखेगा सेंसर सेंसन जो करेगा, आपका अप्रूवल जो करेगा वो हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट करेगा, वो देख कर उसके बाद वो फॉरवर्ड कर देगा आपको बैंक के पास, बैंक आपका देख कर फिर आपका समझेगा। और इसके लिए आप सभी को एक नोडल ऑफिसर्स जो है वो मेंशंस करेंगे, आपको डैशबोर्ड के लिए देखेंगे, जो भी आपकी रिकॉर्डेड है इन लोन के लिए, इनका एक अधिकारी नोडल ऑफिसर्स वो देख देखकर आपका सब रखेंगे तैयार जो भी आगे की प्रोसेस है। और इसके बाद आप जो रिपोर्ट कार्ड जो भी प्रत्येक सेमेस्टर को आपको हमेशा अपडेट देते रहना पड़ेगा। एलिजिबिलिटी में ये है और आपका जो यहाँ पर पर्पज़ जो था आपको पता चल गया। पर्पज़ में और भी है, जैसे कि आप कोर्स फीस के अलावा आप रहने के लिए भी उसका पैसा ले सकते हैं। जैसे कि आप रह रहे हैं अपने थर्टी परसेंट तक आपको लोन का कुछ थर्टी परसेंट भाग जो है मिल सकता है। माफ़ करिए, ट्वेंटी परसेंट आपको लिविंग एक्सपेंसेस के लिए मिलेगा इस लोन का और थर्टी परसेंट आपको नॉन इंस्टीट्यूशनल एक्सपेंसेस के लिए मिलेगा, यानी गैर परंपरागत जो जो आपको इंस्टीट्यूशन से रिलेटेड ना हो, मतलब आपका बाहर का खर्चे जो हैं वो थर्टी परसेंट इस लोन से कर सकते हैं। और बाकी जो है आपको कंप्यूटर, लैपटॉप, बुक्स के लिए आपको मिलेंगे, आपको expensive required complete course, study tours के लिए, प्रोजेक्ट्स के लिए, वर्क्स के लिए, हाँ, इन सब के लिए आपको मिलेंगे। साथ ही साथ आप जो आपको क्वेश्चंस डिपॉजिट, जो building fund, refundable fund deposits, examination, library, laboratory fees, ये सब जो होते हैं इंस्टीट्यूशनल बिल्स, इन सब के लिए आपको लोन इस पर मिलेंगे। फीस जो है इस required for accommodations of schools, college, ये सब जो रेंट, लाइसेंस फीस, मतलब कि कुल मिलाकर देखने से आपको कोर्स कोर्स के साथ साथ आपको जो स्ट्रक स्कूल या यूनिवर्सिटीज़ या इंस्टीट्यूट में नाम लिखाने के बाद जो डेवलपमेंट फीस लगते हैं या कुछ भी जो रिलेटेड खर्च लगते हैं पढ़ाई से, वो आपको मिल जाएंगे। सौ बात में एक बात। और स्टूडेंट्स एलिजिबिलिटी में आपको पता चल गया कि आपको रहना पड़ेगा दस साल तक और उसके ऊपर अगर है तो बहुत अच्छी बात है। और बाकी जो आपका एज में फोर्टी ईयर्स होनी चाहिए और आधार कार्ड तो रहना चाहिए। फिर उसके बाद आपका आरबीआई के इंस्ट्रक्शंस के अनुसार आपका बैंक सेंक्शन कर देगा और उसके बाद आपको उस लोन का रुपए मिल जाएंगे। और इसमें क्या है कि आपका बता दिया गया है कि पाँच लाख चार लाख से ऊपर होने पर आपका फाइव परसेंट मार्जिन मनी रहेगा।
और सिक्योरिटी के रूप में तो बता दिया गया है, मोड ऑफ डिसबर्समेंट भी बता दिया गया। तो कुल मिलाकर हाँ रिपेमेंट का बात आया, मुख्य रिपेमेंट है आपको, जैसे लोन ले लिए आराम से, उसके बाद लोन लेने के बाद तो हमको बैठना नहीं है ना, उसको तो पूरा करना है, नहीं तो आपका जो पढ़ा पढ़ाया हुआ जिस लोन के ज़रिए से कोर्स किए हैं तो वो कोर्स का जो सर्टिफिकेट्स है वो सब तो आपको बैंक का पास या एजुकेशन डिपार्टमेंट के पास शो करके रखना है। तो अगला समय में अगर आप चालाकी अगर कर देते हैं इसमें से किसी प्रकार का, तो उससे बच नहीं सकते हैं, आपको उससे ठीक पैसा या आपको कुछ ना कुछ उससे प्रॉब्लम आ सकती है, आपको सर्टिफिकेट रोक दिया जा सकता है, ठीक है। और देखिए इसमें कोई घबराने की बात है, रिपेमेंट का जो है यहाँ पर पंद्रह साल दिया गया, आफ्टर जॉब मिलने के बाद या कोर्स कंप्लीट होने के एक साल के बाद आपका पंद्रह साल काउंटिंग होगा। यहाँ बहुत अच्छा सुंदर एक अवसर दिया गया, ये देखिए पॉइंट है, repayment period shall be fifteen years for any loan availed availed under this इस credit card including the moratorium repayment holidays. ये जो है एक साल के बाद उसके पंद्रहवा साल तक आप लोन का पेमेंट ईएमआई के थ्रू से कर सकते हैं। और अगर आप उसी पढ़ाई के दौरान अगर पेमेंट कर देते हैं ना, तो वन परसेंट का आपका डिडक्शन हो जाएगा लोन में। जो इंटरेस्ट कंसेशन will भी यहाँ पर दिया गया है सी नंबर पॉइंट में, in one percent interest concession will be provided to borrower if the interest is fully service during the study period. और फिर इसके बाद चार परसेंट जो दिया तो loan will be made available at the rate of four percent simple interest, ठीक है। आप प्राइवेट में पढ़ रहे हैं या गवर्नमेंट गवर्नमेंट में पढ़ रहे हैं उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, आप केवल दस साल के निवासी होने चाहिए पश्चिम बंगाल का, और भारत, पहले तो भारत का निवासी, उसके बाद पश्चिम बंगाल में रेसिडेंशियल होना चाहिए दस साल की, ठीक है। तो शायद ही मैं आपको किसी प्रकार का पॉइंट से अछूता ना रखा हूँ, अगर कुछ छूट गया होगा तो मैं आप सभी से माफ़ी चाहता हूँ, और किसी में आपको समझाने में कोई दिक्कत हुई होगी तो मैं उनके लिए भी क्षमा चाहता हूँ। कोशिश किया हूँ आपको पूरा का पूरा रखने के लिए कि इस स्टूडेंट credit card scheme क्या है। आप चलते हैं कि आपको इसमें फॉर्म कैसे भरना पड़ता है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, इसके लिए आपको मैं ले चलता हूँ एजुकेशन डिपार्टमेंट में। ये जो आप देख पा रहे हैं W B S S C C dot W B dot G O V dot in में आप जाने के बाद यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन करने के लिए भी मिलेंगे। स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन में क्लिक करिएगा तो आपका बेसिक डिटेल्स जो मांगेगा, बेसिक डिटेल्स दे दीजिएगा, present course of studies, contact details, ये सब आप जानते ही हैं, ये सब देना पड़ेगा। पासवर्ड जो होगा एट करेक्टर का होगा, जिसमें से एक अपर अल्फ़ाबेट, एक लोअर अल्फ़ाबेट और एक स्पेशल करेक्टर मिलाकर एट डिजिट का बनाइएगा, और बाकी जो जो भरना है वो आपको समझ कर भर देना है। इसमें किसी प्रकार का कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए मेरे ख्याल से, क्योंकि आप तो हायर एजुकेशन प्राप्त करने के लिए तो जा रहे हैं और जाहिर सी बात आप लोन ले रहे हैं तो आपका तो इच्छा और आपकी पढ़ाई का ऊपर रुचि बढ़िया होना स्वाभाविक है, और अच्छी तरह से आप फॉर्म को फिलअप भी करिएगा और अच्छी तरह से आप अपना कोर्स को भी कंप्लीट करिएगा। आगे चलते हैं, इसमें और क्या दिया गया है।
स्टूडेंट्स लॉगिन जो करिएगा, जब स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन कर लीजिएगा ना तो आपको लॉगिन कर एप्लीकेशन आईडी मिल जाएगा, पासवर्ड मिल जाएगा, कैप्चा करने के बाद आप आगे की प्रोसेस को जा सकते हैं, ठीक है। और फिर आप इसको पूरा डिटेल्स के लिए जनरल स्कीम रिलेटेड क्वारीज है, आप इसमें देख सकते हैं क्या है। General what is the official website of registration of student under this scheme, आपका यही ऑफिशियल एड्रेस है। आप यहाँ पर नीचे में आइएगा तो पूरे चीज़ का इंस्ट्रक्शन दिया गया है, ठीक है। अप्लाई करने के लिए वही एक प्रोसेस है स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन करने का, और उसके बाद बैंक रिलेटेड क्वारीज है, ये तमाम प्रकार के आप जो भी हैं ये सब पढ़कर आप देख सकते हैं। बस कुछ नहीं है दोस्तों, केवल आप अपना अधूरा सपना जो पढ़ाई के वक्त में फाइनेंशियल फाइनेंशियल आपका क्राइसिस जो हो जाता था या प्रॉब्लम हो जाता है, उस सबको दूर करने का एक सुंदर जरिया स्टूडेंट credit card scheme है वेस्ट बंगाल की तरफ से। और आप अपने इस स्कीम के ज़रिए से पूरा का पूरा पढ़ाई करिए, फिर उसके बाद आराम से जॉब मिल जाए तो आराम से खुशी खुशी इस लोन को पेमेंट करने में कोई भी दिक्कत नहीं होगी, और कोर्स पूरा हो जाए तो भी आराम से दिक्कत नहीं होगी, और आप अपना एक फ्यूचर अच्छा बना पाइएगा, अच्छा एक सुनहरा आपका भविष्य बनेगा। इसी कामना के साथ आप सभी का इस वीडियो में यहीं तक आराम विराम देता हूँ। किसी प्रकार की कोई त्रुटि हुई हो तो फिर से क्षमा चाहता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, आप सभी का यूट्यूब Gyan Sajha में बहुत बहुत स्वागत है। आप सभी जो पश्चिम बंगाल के निवास, पश्चिम बंगाल में रहने वाले छात्र हैं या जो आपके परिवार के लोग जो भी माता पिता या आप जिन्हें पढ़ाई करते करते फाइनेंशियल कुछ भी प्रॉब्लम हो जाता है, तो उनके लिए एक सुनहरा अवसर है कि पश्चिम बंगाल सरकार के द्वारा credit card scheme, student credit card scheme लाई गई है। इस स्कीम के ज़रिए आप क्या फ़ायदा ले सकते हैं, मैं आपको इसमें विस्तार से बतलाऊंगा। इसकी एलिजिबिलिटी क्या है और इसको आप कैसे शुरू कर सकते हैं, ये मैं आपको इस वीडियो में बतलाता हूँ। देखिए, आप सभी जो पश्चिम बंगाल में निवास कर रहे हैं और अपना पढ़ाई हायर एजुकेशन के लिए पैसा की ज़रूरत पड़ रही है, तो उसके लिए आप इस स्कीम के ज़रिए कम से कम आप चार लाख से कम से कम आप दो लाख पाँच लाख जितना भी लेना चाहते हैं ले सकते हैं, और ज़्यादा से ज़्यादा आप दस लाख रुपए तक ले सकते हैं। तो इसमें है क्या बेनिफिट्स, ये जो आपको लोन जो मिलेगा दस लाख का, तो इस पर कोई ज़्यादा ब्याज नहीं है आपका, सिंपल इंटरेस्ट के साथ चार परसेंट का आपको ब्याज देना पड़ेगा। चार परसेंट ब्याज तो देना पड़ेगा आपको दस लाख पर। अगर आप दस लाख से मतलब कि चार लाख के नीचे तक लेते हैं, तब आपको इसमें इंटरेस्ट जो बनता है चार परसेंट करके ही बनेगा, लेकिन उसका मार्जिन जो है आपको नील रहेगा। कहने का तात्पर्य यह है कि अगर आप लोन लेते हैं ना तो आपको लोन लेते समय बैंक का एक चार्जेस होता है, उस चार्जेस के अनुसार आपको पाँच परसेंट का चुकाना पड़ेगा और अगर उससे चार लाख से कम लेते हैं तो आपको उस पाँच परसेंट को देना नहीं पड़ेगा, आपको मार्जिनल जो है वो नहीं लगेगा। यहाँ पर जो दिया गया है, मैं आपको वही बात कर, मार्जिन जो मनी है जो अप टू फोर लैक्स है नील आपको रहेगा और अबव चार लाख के ऊपर आपको पाँच परसेंट का उस पर ये काटा जाएगा, चार्जेस काटा जाएगा। और इसकी जो एलिजिबिलिटी बोल देता हूँ, एलिजिबिलिटी क्या है। एलिजिबिलिटी में जो आप देख पा रहे हैं सामने, एलिजिबिलिटी में आपको दस साल तक का निवास करना पड़ेगा और भारत का नागरिक होना चाहिए पश्चिम बंगाल में। पश्चिम बंगाल में आपको रहना है दस साल तक और भारत का निवासी होना है, या आप अगर दूसरी जगह रह रहे हैं, आपके माता पिता रहते हैं तो भी ठीक है। सेल्फ डिक्लेरेशन आपको फॉर्म एक रहता है, उसको देना पड़ेगा। ये जो फाइव नंबर पॉइंट्स हैं, इसमें जो फाइव का एम है उसमें दिया गया है। और दूसरी नंबर एलिजिबिलिटी में आपको रखा गया है कि आप इस कोर्स को हायर एजुकेशन के लिए कर सकते हैं, स्कूल्स, मदरसा, कॉलेज, यूनिवर्सिटीज़ के लिए कर सकते हैं। और यहाँ प्रकार के नाना प्रकार के जो प्रोफेशनल कोर्सेज हैं वो भी सब दिया गया है। I I T, I M, I I M, I I S C, ये तमाम प्रकार के जो कोर्स है आप देख पा रहे हैं, ये कर सकते हैं। साथ ही साथ आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए जो गवर्नमेंट जॉब्स के लिए तैयारी करते हैं, उसकी कोचिंग्स के लिए आपको पैसे के लिए जो रुक जाते हैं वो भी इससे आप पूरा कर सकते हैं। और आप engineering, medical, law, I S, I P S, W B C S, S S C etcetera आपको पूरा करने का मौका मिलेगा इस लोन के ज़रिए से। आप इस लोन को लेते समय ये सब आपका पास एलिजिबिलिटी बनता है तो आप आपको लेना निश्चिंत बन जाता है। इसमें किसी प्रकार का कोई गारंटी की ज़रूरत नहीं है। आपको कोई घर की गिरवी रखना या आपको कोई गहनों का गिरवी रखना, किसी प्रकार की कोई संपत्ति को गिरवी रखने की ज़रूरत नहीं है। इसकी गारंटर जो है आपका पश्चिम बंगाल सरकार लेती है और आप निश्चिंत होकर इसका पढ़ाई करिए, जो भी अपना फ्यूचर के लिए आप कर रहे हैं। और इसमें एलिजिबिलिटी में और मुख्य चीज़ है चालीस वर्ष से ज़्यादा जो है वो नहीं कर सकते हैं। और आपको आधार कार्ड रहना चाहिए और साथ साथ अगर आधार कार्ड नहीं है तो आपका रजिस्ट्रेशन टेंथ के जो है उनसे आपको रहने से चल जाएगा। फिर उसके बाद आपको पहले लोन तो ये सब का क्राइटेरिया रख रहा है, साथ ही साथ आपका देखेगा सेंसर सेंसन जो करेगा, आपका अप्रूवल जो करेगा वो हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट करेगा, वो देख कर उसके बाद वो फॉरवर्ड कर देगा आपको बैंक के पास, बैंक आपका देख कर फिर आपका समझेगा। और इसके लिए आप सभी को एक नोडल ऑफिसर जो है वो मेंशंस करेंगे, आपको डैशबोर्ड के लिए देखेंगे जो भी आपकी रिकॉर्डेड है इन लोन के लिए, इनका एक अधिकारी नोडल ऑफिसर्स वो देख देखकर आपका सब रखेंगे त्याग जो भी आगे की प्रोसेस है। और इसके बाद आप जो रिपोर्ट कार्ड जो भी प्रत्येक सेमेस्टर को आपको हमेशा अपडेट देते रहना पड़ेगा। एलिजिबिलिटी में ये है और आपका जो यहाँ पर पर्पज़ जो था आपको पता चल गया। पर्पज़ में और भी है, जैसे कि आप कोर्स फीस के अलावा आप रहने के लिए भी उसका पैसा ले सकते हैं। जैसे कि आप रह रहे हैं अपने थर्टी परसेंट तक आपको लोन का कुछ थर्टी परसेंट भाग जो है मिल सकता है। माफ़ करिए ट्वेंटी परसेंट आपको लिविंग एक्सपेंसेस के लिए मिलेगा इस लोन का और थर्टी परसेंट आपको नॉन इंस्टीट्यूशनल एक्सपेंसेस के लिए मिलेगा। यानी गैर परंपरागत जो जो आपको इंस्टीट्यूशन से रिलेटेड ना हो मतलब आपका बाहर का खर्चे जो हैं वो थर्टी परसेंट इस लोन से कर सकते हैं। और बाकी जो है आपको कंप्यूटर, लैपटॉप, बुक्स के लिए आपको मिलेंगे, आपको expensive required complete course, study tours के लिए, प्रोजेक्ट्स के लिए, वर्क्स के लिए, हाँ, इन सब के लिए आपको मिलेंगे। साथ ही साथ आप आ, जो आपको कॉशंस डिपॉजिट, जो building fund, refundable fund deposits, examination, library, laboratory fees, ये सब जो होते हैं इंस्टीट्यूशनल बिल्स, इन सब के लिए आपको लोन इस पर मिलेंगे। फीस जो है इस required for accommodations of schools, college, ये सब जो रेंट, लाइसेंस फीस, मतलब कि कुल मिलाकर देखने से आपको कोर्स कोर्स के साथ साथ आपको जो स्ट्रक स्कूल या यूनिवर्सिटीज़ या इंस्टीट्यूट में नाम लिखाने के बाद जो डेवलपमेंट फीस लगते हैं या कुछ भी जो रिलेटेड खर्च लगते हैं पढ़ाई से, वो आपको मिल जाएंगे। सौ बात में एक बात। और स्टूडेंट्स एलिजिबिलिटी में आपको पता चल गया कि आपको रहना पड़ेगा दस साल तक और उसके ऊपर अगर है तो बहुत अच्छी बात है। और बाकी जो आपका एज में फोर्टी ईयर्स होनी चाहिए और आधार कार्ड तो रहना चाहिए। फिर उसके बाद आपका आरबीआई के इंस्ट्रक्शंस के अनुसार आपका बैंक सेंक्शन कर देगा और उसके बाद आपको उस लोन का रुपए मिल जाएंगे। और इसमें क्या है कि आपका बता दिया गया है कि पाँच लाख चार लाख से ऊपर होने पर आपका फाइव परसेंट मार्जिन मनी रहेगा। और सिक्योरिटी के रूप में तो बता दिया गया है, मोड ऑफ डिसबर्समेंट भी बता दिया गया। तो कुल मिलाकर हाँ, रिपेमेंट का बात आया, मुख्य रिपेमेंट है आपको जैसे लोन ले लिए आराम से, उसके बाद लोन लेने के बाद तो हमको बैठना नहीं है ना, उसको तो पूरा करना है। नहीं तो आपका जो पढ़ा पढ़ाया हुआ जिस लोन के ज़रिए से कोर्स किए हैं तो वो कोर्स का जो सर्टिफिकेट्स है वो सब तो आपको बैंक का पास या एजुकेशन डिपार्टमेंट के पास शो करके रखना है। तो अगला समय में अगर आप चालाकी अगर कर देते हैं इसमें से किसी प्रकार का, तो उससे बच नहीं सकते हैं, आपको उससे ठीक पैसा या आपको कुछ ना कुछ उससे प्रॉब्लम आ सकती है, आपको सर्टिफिकेट रोक दिया जा सकता है, ठीक है। और देखिए इसमें कोई घबराने की बात है, रिपेमेंट का जो है यहाँ पर पंद्रह साल दिया गया, आफ्टर जॉब मिलने के बाद या कोर्स कंप्लीट होने के एक साल के बाद आपका पंद्रह साल काउंटिंग होगा। यहाँ बहुत अच्छा सुंदर एक अवसर दिया गया, ये देखिए पॉइंट है, repayment period shall be fifteen years for any loan availed availed under this इस credit card including the moratorium repayment holidays. ये जो है एक साल के बाद उसके पंद्रहवा साल तक आप लोन का पेमेंट ईएमआई के थ्रू से कर सकते हैं। और अगर आप उसी पढ़ाई के दौरान अगर पेमेंट कर देते हैं ना, तो वन परसेंट का आपका डिडक्शन हो जाएगा लोन में। जो इंटरेस्ट कंसेशन will भी यहाँ पर दिया गया है सी नंबर पॉइंट में, in one percent interest concession will be provided to borrower if the interest is fully service during the study period. और फिर इसके बाद चार परसेंट जो दिया तो loan will be made available at the rate of four percent simple interest.
ठीक है, आप प्राइवेट में पढ़ रहे हैं या गवर्नमेंट गवर्नमेंट में पढ़ रहे हैं, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। आप केवल दस साल के निवासी होने चाहिए पश्चिम बंगाल का और भारत, पहले तो भारत का निवासी, उसके बाद पश्चिम बंगाल में रेसिडेंशियल होना चाहिए दस साल की। ठीक है तो शायद ही मैं आपको किसी प्रकार का पॉइंट से अछूता ना रखा हूँ। अगर कुछ छूट गया होगा तो मैं आप सभी से माफ़ी चाहता हूँ और किसी में आपको समझाने में कोई दिक्कत हुई होगी तो मैं उनके लिए भी क्षमा चाहता हूँ। कोशिश किया हूँ आपको पूरा का पूरा रखने के लिए कि इस स्टूडेंट credit card scheme क्या है। अब चलते हैं कि आपको इसमें फॉर्म कैसे भरना पड़ता है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, इसके लिए आपको मैं ले चलता हूँ एजुकेशन डिपार्टमेंट में। ये जो आप देख पा रहे हैं W B S S C C dot W B dot G O V dot in में आप जाने के बाद यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन करने के लिए भी मिलेंगे। स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन में क्लिक करिएगा तो आपका बेसिक डिटेल्स जो मांगेगा, बेसिक डिटेल्स दे दीजिएगा, present course of studies, contact details, ये सब आप जानते ही हैं, ये सब देना पड़ेगा। पासवर्ड जो होगा एट करेक्टर का होगा, जिसमें से एक अपर अल्फ़ाबेट, एक लोअर अल्फ़ाबेट और एक स्पेशल करेक्टर मिलाकर एट डिजिट का बनाइएगा और बाकी जो जो भरना है वो आपको समझ कर भर देना है। इसमें किसी प्रकार का कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए मेरे ख्याल से, क्योंकि आप तो हायर एजुकेशन प्राप्त करने के लिए तो जा रहे हैं और जाहिर सी बात है आप लोन ले रहे हैं तो आपका तो इच्छा और आपकी पढ़ाई का ऊपर रुचि बढ़िया होना स्वाभाविक है और अच्छी तरह से आप फॉर्म को फिलअप भी करिएगा और अच्छी तरह से आप अपना कोर्स को भी कंप्लीट करिएगा। आगे चलते हैं, इसमें और क्या दिया गया है। स्टूडेंट्स लॉगिन जो करिएगा, जब स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन कर लीजिएगा ना तो आपको लॉगिन का एप्लीकेशन आईडी मिल जाएगा, पासवर्ड मिल जाएगा। कैप्चा करने के बाद आप आगे की प्रोसेस को जा सकते हैं, ठीक है। और फिर आप इसको पूरा डिटेल्स के लिए जनरल स्कीम रिलेटेड क्वारीज है, आप इसमें देख सकते हैं क्या है। General what is the official website of registration of students under this scheme, आपका यही ऑफिशियल एड्रेस है। आप यहाँ पर नीचे में आइएगा तो पूरे चीज़ का इंस्ट्रक्शन दिया गया है, ठीक है। अप्लाई करने के लिए वही एक प्रोसेस है स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन करने का, और उसके बाद बैंक रिलेटेड क्वारीज है, ये तमाम प्रकार के आप जो भी हैं ये सब पढ़कर आप देख सकते हैं। बस कुछ नहीं है दोस्तों, केवल आप अपना अधूरा सपना जो पढ़ाई के वक्त में फाइनेंशियल फाइनेंशियल आपका क्राइसिस जो हो जाता था या प्रॉब्लम हो जाता है, उस सबको दूर करने का एक सुंदर जरिया स्टूडेंट credit card scheme है वेस्ट बंगाल की तरफ से। और आप अपने इस स्कीम के ज़रिए से पूरा का पूरा पढ़ाई करिए, फिर उसके बाद आराम से जॉब मिल जाए तो आराम से खुशी खुशी इस लोन को पेमेंट करने में कोई भी दिक्कत नहीं होगी, और कोर्स पूरा हो जाए तो भी आराम से दिक्कत नहीं होगी, और आप अपना एक फ्यूचर अच्छा बना पाइएगा, अच्छा एक सुनहरा आपका भविष्य बनेगा। इसी कामना के साथ आप सभी का इस वीडियो में यहीं तक आराम विराम देता हूँ। किसी प्रकार की कोई त्रुटि हुई हो तो फिर से क्षमा चाहता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद।